Good morning to all of you. आज गांधी जयंती के शुभ अवसर पे आप सबको गांधी जी की जन्मदिन की हार्दिक बधाई है। चलिए इलस्ट्रेशन नंबर 25 आया है निकल के अपने सामने। इस इलस्ट्रेशन नंबर 25 में हम लोग को क्या काम करना है, <clears throat> बेसिकली बहुत छोटा सा कॉन्सेप्ट है जो कि आपको सोचना चाहिए, समझना चाहिए। वो है, जब भी आप मशीन डिस्पोजल अकाउंट आप क्रिएट करते हैं, मैंने आपको डिस्कस किया भी था, तो जब भी मशीन डिस्पोजल अकाउंट को हम प्रिपेयर करते हैं तो उस पे जो भी मशीन को सेल आउट करते हैं उसके लिए हम एक अलग से लेजर बनाते हैं, <clears throat> राइट। तो उसी सिलसिले में ये क्वेश्चंस है, हालांकि डाउट नहीं आना चाहिए था। अब क्या है, इस क्वेश्चंस में अगर ध्यान से देखेंगे तो अगर हमारे पास जो मशीन है, क्वेश्चन एक बार रीड करते हैं। On first April 2016 Hind Wire Limited purchase a machinery of rupees eight lakhs, right. 8 lakh का एक मशीन खरीदा गया, तो मशीन अकाउंट जब आप बनाएंगे हम तो उस पर एक लाख रुपया हमारा, सॉरी 8 लाख रुपया 1 अप्रैल 2016 को जाएगा 8 लाख रुपया, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। उसके बाद कहता है on 1 January 2019 a part of this machine purchase on 1 April 2016 for rupees 1 lakh was sold for rupees 44 lakh. अब देखिए, अब ये मशीन में बहुत सारे मशीन हैं जिसमें से एक पार्ट को सेल आउट किए करने की बात कर रहे हैं, कितने का, 1 लाख का। तो अगर आप वर्किंग करो तो जैसे आपका ये बैच चल रहा है तो इस बैच में अगर हम बात करें 4 बच्चे हैं, 5 बच्चे हैं, तो जो एक बच्चा निकल के जाएगा उसी का हिसाब होगा, होगा कि नहीं होगा? और जो बच्चा रह जाएगा उस पे तो उसका, उसके हिसाब से उससे बात किया जाएगा। तो सेम वही कॉन्सेप्ट है, इससे पीछे लेक्चर में आपको डिस्कस किया गया था कि मशीन को डिस्पोजल अकाउंट में भेजना है, तो मशीन को डिस्पोजल अकाउंट में भेजना है तो कितने मशीन को डिस्पोजल अकाउंट भेजना है, जितना मशीन आप बेच रहे हो। तो आपके सामने टोटल मशीन का कीमत था 8 लाख, उसमें से बहुत सारे मशीन रहे होंगे, तो बाकी एक मशीन जो है 1 लाख का वो बेचने की बात की जा रही है, राइट। तो बाकी 7 लाख का मशीन रह गया इस मशीन अकाउंट में, ठीक है। चलिए, तो अगर इतना बात अगर समझ में आता है, दो पार्ट में तोड़ दिया गया। तो सबसे पहली बात है कि हम 1 जनवरी को बेचने जा रहे हैं, उससे पहले कुछ नहीं कर रहे हैं, तो सी डी बी डी करते चलेंगे। चलो डेप्रिसिएशन निकालते हैं, डेप्रिसिएशन का रेट दिया गया है Ten percent per annum on original cost, right. यानी कि एस एल एम मेथड से आपका, एस एल एम से आपका टेन परसेंट डेप्रिसिएशन आपको निकालना है। तो पहले साल में एट लैक्स का टेन परसेंट एट्टी थाउजेंड, दूसरे साल में भी एट्टी थाउजेंड। अब आ जाते हैं तीसरे साल में जो कि एक जनवरी को बिक रहा है, राइट। तो एक जनवरी को बिक रहा है, आपके पास एक अप्रैल दो हज़ार अठारह का टू बैलेंस बीडी निकल के आ गया, कितना, छह लाख चालीस हजार यहाँ से। अब इसी साल में मशीन बिकेगा, कब बिकेगा, एक जनवरी को। तो जो आपका बैलेंस है उस दिन से लेकर बेचने वाले दिन तक नौ महीना होता है। तो जो मशीन आप बेचने जा रहे हो उसी के ऊपर डेप्रिसिएशन निकालोगे तो वो मशीन का कीमत कितना है, एक लाख रुपया। अब इसको वर्किंग करना है तो एक लाख पे सबसे पहले एक लाख का ये मशीन है और एस एल एम से आप डेप्रिसिएशन निकाल रहे हैं टेन परसेंट, तो एक लाख पे कितना डेप्रिसिएशन लगा होगा, टेन थाउजेंड। और अभी इस साल में कितना लगाना है हमको, नौ महीने का, नौ डिवाइड बाई ट्वेल्व, कहां से कहां तक, एक अप्रैल दो हजार अठारह से लेकर एक जनवरी दो हजार उन्नीस तक, नाइन मंथ, राइट। तो दस हजार को मतलब तीन पोर्शन, चार पोर्शन में से तीन पोर्शन हो गया, बारह से डिवाइड करें, नब्बे डिवाइड बाई बारह, सात हजार पाँच सौ, राइट। चलिए, तो सात हजार पाँच सौ हम डेप्रिसिएशन यहाँ पे लिख देते हैं। अब अगर एक बार थोड़ा सा और वर्किंग करके देखेंगे हम इसमें वर्किंग नोट में कि एक लाख का ये मशीन है, अब इसको हम बेचने जा रहे हैं किसी भी कारण से, तो इसमें फर्स्ट ईयर, जो फर्स्ट ईयर में कितना डेप्रिसिएशन लगा होगा इस पे, दस हजार। सेकेंड ईयर में भी लगा होगा दस हजार, इसमें ये अस्सी हजार में दस हजार इसका भी तो है, ये मशीन जो बिका है, राइट। उसके बाद थर्ड ईयर में बेचने से पहले हमारा सात हजार पाँच सौ, राइट, ठीक है। तो कितना टोटल मेरे पास वैल्यू निकल के आ गया, बहत्तर हजार पाँच सौ। अब इसी बहत्तर हजार पाँच सौ को हम क्या करेंगे, मशीन डिस्पोजल अकाउंट में भेजेंगे, तभी तो वहां जाके बिकेगा, राइट। यहाँ पे जाके इसको मशीन डिस्पोजल अकाउंट में हमने भेज दिया। अब क्वेश्चन बोल रहा है आपको ये चौवालीस हजार में ये बेचा है आपने, तो बाय बैंक चौवालीस हजार हम कर लेते हैं, राइट। अब प्रॉफिट लॉस निकल गया, राइट। प्रॉफिट लॉस कितना निकलेगा, बहत्तर हजार पाँच सौ माइनस चौवालीस हजार, छः छः हजार बाईस छः अट्ठाईस हजार पाँच सौ, अट्ठाईस हजार पाँच सौ मेरा नुकसान हो गया by profit and loss account, right. उसके साथ साथ एक और मशीन भी खरीदा गया है एक जनवरी को ही एक लाख बीस हजार का, राइट, तो खरीद लीजिए। अब रहा बात Depreciation Account, जो बैलेंस जो डेप्रिसिएशन लगेगा अब कितना पे लगेगा, एक तो अब आपके पास आठ लाख में से अब सात लाख का मशीन रह गया, सात लाख का, तो सात लाख का मशीन रह गया तो इसका टेन परसेंट सत्तर हजार, ये पुराना मशीन में से, और जो नया मशीन आपने एक लाख बीस हजार का खरीदा है उसका दस परसेंट होता है बारह हजार, बारह हजार होता है जबकि पूरे साल का, लेकिन तीन महीने का कितना हो जाएगा, तीन महीने का कितना हो जाएगा, तीन हजार। कैसे निकाला गया, एक लाख बीस हजार into ten divided by hundred into three divided by twelve, how much, three thousand, right. तो मशीन डिस्पोजल अकाउंट जब आप बना रहे हैं तो उसी मशीन को बाहर निकालोगे जिसपे हमारा क्या है, सिंपल सा बात है, जो मशीन हम बेच रहे हैं। अगर इसको दूसरे वे में भी समझना है तो हमको सारा काम वही करना है। सिंपली हम क्या कर रहे हैं, इस मशीन डिस्पोजल अकाउंट को हम यहाँ पे जो लिख रहे हैं, इसको अगर हम मशीन डिस्पोजल अकाउंट ना बनाते तो यहीं पे बाई बैंक लिखते चौवालीस हजार और आपका लॉस लिखते अट्ठाईस हजार पांच सौ। तो ऐसा भी कह सकते हो कि हम मशीन डिस्पोजल अकाउंट में भेजने के बदले अगर हम डायरेक्ट मशीन अकाउंट में ही प्रॉफिट लॉस निकालते तो हमारा क्या होता है, एक तो बैंक का अमाउंट, बैंक का अमाउंट कितना है जो है हमारा चौवालीस हजार, और जो हमने प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में बनाया था, जो लॉस हमारा कैलकुलेट होके आया है वो अट्ठाईस हजार पांच सौ। तो इस दोनों अमाउंट को हम मशीन डिस्पोजल अकाउंट में हम क्या करते हैं, भेज देते हैं, राइट। तो आई थिंक इससे आपको पॉइंट समझ में आ जाना चाहिए, बातें समझ में आ जानी चाहिए जो डाउट आपका शेयर हुआ था, राइट। फिर भी अगर डाउट रहता है तो फिर भी आप पूछेंगे दोबारा से। आई थिंक इतना करने के बाद आपको डाउट नहीं रहना चाहिए, राइट। ठीक है जी, चलिए अगर इतना सारा काम हो गया तो पुराने लोग जो है जिनका क्लास वगैरह छूटा हुआ है वो उनसे रिक्वेस्ट है कि आप एक बार वीडियो को देखेंगे।
Yes sir.
देखिए सेवन नंबर इलस्ट्रेशन भी ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है लेक्चर में, आपने पूछा। जब एक बार आप फिर से पूरा वीडियो को देखोगे तो एक लेक्चर में पूरा सेवन नंबर को ही डिस्कस किया गया है, वो वीडियो ऑलरेडी अपलोडेड है। तो इस एक ही काम को दोबारा आपको बताने से आपका भी टाइम वेस्ट होगा, मेरा भी टाइम वेस्ट होगा, ठीक है। चलिए तो आज के लिए इतना ही है। चैप्टर को जल्दी से फिनिश हम लोग कर लेंगे तो शायद आपके लिए भी नया चैप्टर चालू करने का सुनहरा मौका होगा। लेकिन थोड़ा सा स्पीड बढ़ाएंगे तब, एक दिन में एक दो क्वेश्चन करेंगे तो नहीं होगा, तीन चार पाँच छः सात कम से कम क्वेश्चन करिए। अकाउंट्स पे तीन से चार घंटा आपको स्पेंड करने पड़ेंगे तभी जाके सिलेबस कवर अप होगा, ठीक है जी। चलिए मिलते हैं हम लोग कल के लेक्चर में, नेक्स्ट लेक्चर में। तब तक के लिए गुड बाय।